हलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका ची गुरुची में, मेरा नाम वर्षा है और आज मैं आपके लिए एक और इन्फोमेशनल वीडियो निकर किया गई हूँ जैसा कि हम सब जानते हैं देश भर में बहुत सारे बच्चे UPSC Civil Services Examination की प्रपरेशन कर रहे हैं और ये बच्चे जी जान से एक्जामिनेशन की प्रपरेशन कर रहे हैं तो आज हम सबसे पहले UPSC Civil Services Examination जिसे हम IAS Examination के बारे इतनाम सी भी जानते हैं उसके बारे में पहले हम थोड़ा सजानेंगे फिर हम वीडियो में आगी बढ़ेंगे UPSC Civil Services के Examination जो आते हैं वो दो पार्ट्स में होते हैं Examination इसके बाद Interview अलग होता है यानि Total 3 Stages होती है इसके Examination की Number 1 पर आता है Prelims, Number 2 पर आता है Mains और Number 3 पर आता है Interview अब Prelims के बात करें तो Prelims में आपका पर आता है Objective Paper इसके बार Mains चो होता है वहाफ का subjective होता है Prelims में आपके दो पर आते हैं GS का पेपर usar č. lleg के Objective होता है इसके बार जो Mains paper होता है MAINS में आपके काफी सारे एकजांस होते हैं Optional subject के paper होते हैं, आपके GS के paper होते हैं, आपके qualifying nature वाले paper होते हैं, language paper होते हैं, इसके बाद आता है interview, आईए एस examination का interview तो पूरे इंडिया में काफी जादा famous है, कितना tough माना जाता है, personality, development, classes इसके लिए बहुत जादा सरूरी है, students के लिए, और इसी के साथ इसके paper में negative marking भी होत तो please answers गलत मत कीजिए, गलत answer डिक मत कीजिए, अगर आप question में बिलकुल sure हैं, तब ही उस question को आप चौर्म कीजिए, उस question को attempt कीजिए, otherwise negative marking से, 0.1 negative marking से भी आपके ranking में काफी असर पड़ जाता है, लखो ranking में असर पड़ता है, तो इस चीज़ का please ध्यान दीजिए, negative marking में ब परवेंद्रम जिसे पहले तिरुवननद्पुरम के नाम से भी जना जाता था, ये भी काफी ज्यादा फेमस है, अपने education के लिए और साथ के साथ अपने visiting के लिए भी प्रावल के लिए भी, काफी ज्यादा famous जभा है यहां पर घूमने की, काफी ज्यादा famous temples है, यहां पर pe कर रहे हैं, entrance examinations, medical examinations, civil services, तभी तरीके के examinations की preparation कर रहे हैं, तो अगर आप भी प्रिवेंद्रम में UPSC civil services की preparation कर रहे हो, तो इस वीडियो को last तक ज़रूर देखिए, ये कुछ मिनट की वीडियो आपको बहुत सारी information कर सकते हैं, बहुत सारी knowledge देते हैं, तो दोस्तों हम already ए जो टॉप के institutes हैं, उनके बारे में उसी एक वीडियो में आपको बताया है, रांकिंग वाइस, कौन सी रांक पर कौन सा institute है, उनका address, उनकी contact details, सब कुछ हम दे लिया है, और हर institute के बारे में एक शॉप कर दिली है, तो उस वीडियो का लिंक नीचे description box में मौचूद है, बताय गई हैं, आपको उस institute के बाले में वो वीडियो भी हम अप्लोड कर चुके हैं, आपको उन वीडियो को भी हमारे चैनल पर वजिप कर सकते हैं, इससे पहले आप ये लिस्ट डेख सकते हैं, इंग वाइस, कौन सी रांक पर कौन सा institute है, हम वो वीडियो आपके सामने, ह आई-लर्न institute बहुत ही जादा फेमास, बहुत ही अच्छा कोचिंग institute है, और पूरे त्रिवेंद्रम में ये रांक फूर्थ का सबसे अच्छा institute है, तो इनके फीचर्स की बात करीं, तो इनके फीचर्स आपके सामने स्क्रीन कर मौजूद है, जैसा कि हर फेमास institute का होता है, कैसे आप shortcut में जन्दी से जन्दी किसी भी question को solve कर सकते हैं, उसकी proper tricks आपको दी जाती है, उस में step by step आपको notes प्रवाइद किये जाते हैं, ये institute आपको बहुत ही unique way में बढ़ाता है, बहुत ही अच्छे way में बढ़ाता है, इनके अलावा, इनकी जो faculties हैं, वो बहुत ही ज् किसी भी subject में तो वो timely clear करिया जाता है आपका ताकि आप अपने preparation को आगे लेकर के जा सके, तो ये institute आपको हर वे में help करता है, आपके exam को qualify करने के लिए, इंटव्यू के लिए personality development की classes भी यहां पर दी जाती हैं, और इनका fee structure भी बाकियों के मुगाबले काफी जादा nominal है, इ module है, तो thank you so much दोस्तों हमारी वीडियो देखने के लिए, हमारी वीडियो को please please like कीजिए, share कीजिए, हमारे चानल को subscribe कीजिए और bell बटन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि हम लोग बहुत जादा महनत करके आपके लिए ये वीडियो लेकर के आती है, मिलती हू अपनी अगली वीडियो में जहां हम बात करेंगे, एक नई location की, एक नई वीडियो की, एक नई information के साथ हम मिलेंगे, तब तक के लिए अपनी preparation को जारी रखिये, all the very best for your preparations.